अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, तो इसे लाइक करें, आजने लोगों के साथ शेयर करें, और हमारी नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद. तो फ्रेंड आज के लेक्चर में हम लाइफ साइकल और रिप्रोडक्शन और डेवलपमेंट इन और एलिया, इसके बारे में जानेंगे कि किस तरह से और एलिया रिप्रेड्यूस करता है और अपनी तरह के आप स्रिंग्स वो प्रेड्यूस करता है, इसके बारे में को एक जानें इसके पहले हम जो आरेलिया है जिसे की फाईलन से-लंटेटर ने और इसका जिखाए गए है और इसका जो घृक के मि करूंभ लुष्ण है पीडिक तरह और भार में और दीम में। जिनकी संख्या चार होती है और उनके बीच में ग्रूव बना होता है मतलब समझ लीजे कि बीच में नाली से इसमें बनी हुई है जिसको हम ग्रूव कह रहे हैं अंदर गहरी है ठीक है इस वज़े से उसको ग्रूव कहा जा रहा है और उसके बाद आप देखे जो इसकी छत्र प्रूव के अकर का जो इसका एक सम्प्रेलर सर्फिस है उसमें चार और से आपको मार्जीनल लेपर्ट्स दिखाई दे रहे हैं और उसी से लगी हो इसमें वेलेरियम और साथी मार्जीनल टेंटिकल्स है और अंदर के और आप देखेंगे इसमें गोनेट्स दिखाई दे इसमें और इन गोनेट्स से जुड़े हुए रेडियल कैनाल से तो यह इसका एक लेटरल व्यू है जिससे की हम बोलना है जैली फिश या औरेलिया फ्रेंट्स यहां पर आपको औरेलिया का वेंटरल व्यू दिखाई गया है तो आप इसमें देख सकते हैं कि जो इसकी छतर पार का जो इसका च्रुक्टर अभी हमने ऊपर देखा था उसके अंदर की साइट से यह किस तरह का दिखाई देता है तो क्यूंकि हम लोग इसकी लाइब सैकिल पढ़ एं तो हम मेन इम फैसल इसके गॉनेट्स पे रखेंगे कि इस तरह के गॉनेट्स हैं उनकी पोजीशन तो आप देख सकते हैं इस विगर में कि इसमें चार आपको सर्कुलर गोनेट्स दिखाई दे रहे हैं और यह जो गोनेट्स हैं यह इसके ओरलाम्स के सेंटर में हैं चारो इसके ओरलाम्स के बीच में हैं ठीक है तो फ्रेंट जो इसके गोनेट्स होते हैं स्टार्टिंग में इनका structure कुछ घोड़े की नाल की आकार का होता है और यह पिंक कलर के होते हैं और यह बाद में जब और ज्यादा इनके ग्रोथ होती है तो उसके बाद यह सर्कुलर यानिकी गोलाकार इनका आकार हो जाता है और साथ ही यह जो इसके गैस्ट्रिक पाउच है यह आप समझ का कि गैस्ट्रिक पाउच से जुड़ा हुआ है उसके बाद इसके माउच से भी जुड़ा हुआ है क्योंकि गैस्ट्रिक पाउच का कनेक्शन होगा माउच से और फिर माउथ जो है इसके जो ओरलाम से है उनके साथ में उसका कनेक्शन रहता है तो आप याद रखें कि इस के गोनैट्स हैं इनका जो connection है इसके जो interradial पर radial इन canals के साथ में भी ये जुड़े हुई है यहाँ पर आपको और एलिया का side view दिखाए गया और एक side से इसका थोड़ा सा section कट करके आपको दिखाए गया कि यह जो इसके different body parts जो भी हमने देखे थे गोनैट्स, stomach, mouth, etc. यह किस तरह से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं ठीके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसे गोनैट्स हैं गोनैट्स के साथ में आपको जुड़ा हुआ है आपको दिखाए दे रहे हैं स्टमक के साथ में आपको gastric pouches दिखाए दे रहे हैं आप देख रहे हैं इसमें interradial canal और साथ ही आप देख रहे हैं कि स्टमक के साथ में ही यह mouth भी आपको नीचे के और दिखाए दे रहा है जो कि जो इसके oral arms है उसके बिलकुल center में है यह manubrium और उसके बाद इसमें आपको इसके oral arms दिखाए दे रहे हैं आपकी के body parts भी आपको दिखाए दे रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि जो गुनैट्स एक्चुली वो जो इसके gastric pouches है उनके साथ में यह बिलकुल जूड़ा हुआ है ठीक है आसपास ही है उसके इस section में आपको और इलिया का vertical section दिखाए गया तो आपको यहां पर बिलकुल हो जाएगा कि जो इसके गुनैट्स है उनकी actual position क्या है तो आप देख सकते हैं कि आप पहले इसमें आप गुनैट्स टून लिए तो गुनैट्स आपको दिखाए दे रहा है उपर तो गुनैट् चैनल ये साथ बहुन है और देखे जो इसमें तो बहुए हो रहा है तो हर एक इस्की ऐसरे कंशip के ओपर पर अपे गास्यार सुनस उसके ढ़िए उसमें फिर उरिक आप की और बहू हो रहा है माउट्स से तो यह संपक्षी दितों फोशुगे थे तो इसका एक वाप्स से जुड़े हुए हैं और आप देखे कि इसका पूरा जो structure है जितने भी हमने जितने भी structure की बात की जैसे स्रमाग और इसका गेस्ट्रिक पाऊच है गोनायाट्स है इंटर्डियल, एक्टेटर तो आप देखे कि जो इसकी लाइनिंग है वह एंडोडर्म की बने हुए है ठीक ह तो याद रखें इसका origin है endodermaline origin चलिए अब reproductive system के बारे में जान लिए औरेलिया के औरेलिया एक diocese animal है diocese मतलब है कि इसमें sexes separate होंगे कहने का मतलब है कि जो औरेलिया है वो या तो male होगा या फिर female होगा तो इस वज़े से हम उसे कह रहे हैं diocese animal और अगर हम इसके गुनेट्स की बात करते हैं तो गुनेट्स अब हमें पता ही है कितने हैं चार ठीक है तो ये चार गुनेट्स जो है इस particular औरेलिया में या तो testis होंगे या फिर over होंगी कहने का मतलब है या तो male होगा या फिर female होगा अब देखें कि इसकी position क्या है गुनेट्स की जो इसके गुनेट्स हैं वो gastric pouches के उपर जो इसके interradial canal से हैं उनके साथ में ये लगी हुई रहती है तो इस तरह से ये इसकी position है और अगर हम इसका shape देखें तो shape और इसका color आप आप लोगों को पता ही है कि उसका shape जो है horseshoe shape होगा यानि की गोड़े की नाल क्या कार के और जो बाद में circular हो जाते और इनका color या तो reddish होगा या फिर pinkish होगा और अगर हम इसके origin की बात करें इसके gonads की तो इनका origin है endodermal ठीक है? यानि की जो इसके endoderm है उससे इसके जो gonads है वो बने हुए है उसके बाद जब हम इसके sex cell या gamits की origin की बात करते हैं तो obvious है वो भी endoderm से ही बने हुए हैं और जो gamits जब finally mature हो जाते हैं उनका बाहर जाने का जो path है यानि की रास्ता है वो है mature gamits से वो छोड़ दी जाएंगे stomach में उसके बाद stomach से वो mouth में छोड़ दी जाएंगे और mouth से वो finally बाहर निकाल दी जाते हैं तो इस तरह से इनका बाहर जाने का path है तो ये इसका reproductive system है चलिए अब इसके development और life cycle के बारे में जान ले इसके development या फिर life cycle को जानने के लिए हम इसको different titles के form में अगर हम जानेंगे तो हमें जादा easy रहेगा तो सबसे पहला जो step इसकी life cycle में आएगा वो है fertilization उसके बाद आएगा next step development and formation of planula larva third step रहेगा development and formation of scyphistoma from planula larva यानि planula larva से scyphistoma का बनना उसके बाद next stage में इफाइरा लार्वा स्टेज आएगी इसकी और finally fifth stage में metamorphosis of इफाइरा into aurelia यानि की इफाइरा metamorphosis के बाद किस तरह से aurelia बनता है इस तरह वो step में हम जानेंगे तो इसकी जो different development की steps है वो इस तरह से रहेंगे चलिए देखें इसमें fertilization की process कैसे होती है so friend अब जैसा कि हमें पाता है कि जो aurelia है ये एक dioces animal है यानि कि male और female gamets अलग-अलग aurelia में बनेंगे लेकिन इसमें एक खास बात है कि जब इसमें mature gamets बन चुके होते हैं तो उसमें जो male का जो gamet है यानि कि जो उसके sparms हैं वो directly sea water में छोड़ दिया जाते हैं यानि कि वो male की body से निकल के उसके mouth के जरिये वो पानी में बहार आ जाते हैं और उस water current के साथ ही वो किसी female जो mediusy है उसके अंदर ये उसके mouth के थूँ ये enter करते हैं और जब ये किसी female ओवा को fertilize करते हैं तो आप याद रखें कि जो ओवा हैं वो mature होने के बाद gastric pouches में ही रहेंगे और वहीं पे आकर के जो male sperm है वो male sperm दूसरे जो और ये वहां उसके आने के बाद इसके mouth के जरिये वहां पे आके gastric pouch में वहां पे ये उसको fertilize करता है और इस तरह से जब उसमें zygote का formation हो जाता है क्योंकि fertilization हो चुका है तो अब हम इससे कहेंगे zygote तो इस zygote जो है उस female mediusi के mouth से होते बाहर निकलता है और फिर जो इसके oral arms है females के जो oral arms में groove बने हुए हैं वहां पे जाके ये settle हो जाता है और वहां पे ये अपने चार और एक pouch बना लेता है और उसके बाद जो इसका आगे का development है जहां पे कि आप देखेंगे कि cleaves etc तो वो फिर आप इसके जो oral arms हैं उसके groove में ही जिसके अंदर इसने अपना एक pouch बना लिया है जो अभी हमने समझा तो यहां से आपको आसानी से समझ मा जाएगा तो जैसा कि मैंने आपको बताए कि जो male mediusi है उससे mature spams sea water के जरिये water current के जरिये female mediusi में पहुँचेंगे female mediusi में उसका mouth है उसके through water current through उसके gastric pouch में पहुँचेंगे female के वहां पे mature ova वहां पे इसे मिलते हैं जहां पे कि यह fertilization होता है यह आप कह सकते हैं कि जो इसका fertilization है वह internal होता है और gastric pouch के अंदर होता है वहां पे जब fertilization हो जाएगा तो अब हम उससे कहेंगे zygote तो जाइगोट जो है यह फिर बाहर निकलेगा उसके gastric pouch से और बाहर निकलने के लिए water current के साथ में इसके mouth के जरिये यह जाइगोट बाहर निकलाता है और बाहर भी एकदम अभी पानी में यह नहीं तैरने लगता है यह फिर उसी female mediusi के जो oral arms में उसमें जो groups बने होते हैं वहाँ पे जाके यह अपने आपको अटेश कर लेता है वहाँ पे जाके यह उससे जूड जाता है चिपक जाता है और उसके बाद जो उसके oral arms में जो groups हैं उनमें सबसे पहले अपने ले एक pouch क्रेट करता है और उसके अंदर यह अपने आपको सेफ रखता है और जहां पे कि इसके आगे के development याने की जो cleavage हैं और उसके बाद जो उसके maurula, blastula, etc. जो stages हैं फिर वहाँ पे आगे की processes होती हैं तो यहां पे आपको यह एक easy way में इसका fertilization की process आपे दिखाई गई है चलिए अब इसके fertilization के बाद की जो next step है development and formation of planula larva इसके बारे में देख लें so friend जैसे इसमें zygote form होता है उसके बाद जब यह अपने आपको जो इसके oral groove हैं और alia की वहाँ पे settle कर लेता है तो उसमें फिर cleavage start होती है और cleavage इसमें हमेशा holoblastic cleavage रहेगा और unequal cleavage रहेगा holoblastic यानि कि जो एग है वो पूरा का पूरा उसमें division होगा ठीक है सारे ही parts में उसके division होगा और जो division होगा unequal होगा कहने का मतलब है जो cells बनेंगी वो unequal size की बनेंगी तो इस तरह से इसमें cleavage मौरूला की stage मौरूला की stage में इसमें बहुत सारे multiple cells बन जाते हैं और एक mulberry की तरह उस time पे इस structure दिखाई देता है mulberry जो एक fruit है और इस stage को हम कहेंगे मौरूला और उसके बाद मौरूला stage की बाद इसमें ब्लास्टूला वाली stage में जाएगा जहां पे की center में इसमें ब्लास्टोसील एक cavity बन जाती है और जो इसकी cells है वह अपने आपको एक single layer में वह अपने आपको arrange कर लेते हैं तो इस तरह से इस stage को हम कहेंगे blastula stage इसके बाद next stage है इसकी वह होगी gastrula जिसमें इस blastula में invagination start होता है इस दोरान blastula की cells fold होकर एक double layer structure बना लेती है और इस stage को हम कहेंगे gastrula stage तो जो gastrula की stage है जिसमें की इसमें folding सी हो जाती है तो folding होने के बाद जो बाहर की cells होती है वह ectoderm को represent करेंगी और जो अंदर वाली cells है अंदर की layer वाली cells है उन्हें हम कहेंगे कि यह endoderm को represent करती है ठीक है तो इसका मतलब है कि बाहर वाली cells ectoderm बनाएंगे और अंदर वाली endoderm बनाएंगी और इस तरह से यह एक cavity की अंदर यह अपने आपको बंद रखती है उससे हम कहेंगे silentron और silentron इसमें बाहर की और एक aperture से open होता है जिसे कहेंगे blastopore तो जब imagination start हो जाता blastula में तो वहां से इसकी gastrula की stage start हो जाती है और gastrula की stage में finalist, mactoderm, endoderm, silentron और blastopore यह बन चुके होते हैं इसके बाद जो gastrula है वह next stage planula larva वाली stage में जाता है और इस और gastrula अपने आपको थोड़ी लंबाई में यह बड़ा होता है और जो इसकी ectoderm वाली जो layer है उसमें cilia निकल आती है और जैसे ही cilia निकलती है इस stage में अब हम इस stage को कहेंगे planula larva stage अब यह जो planula larva जो बन चुका है जो oral arms की ग्रूब में अभी तक का यह development हो रहा है इसके बाद से यह female medusy जो है उसके oral arms के उस ग्रूब को यह छोड़ देता है और अपनी जो cilia है उसकी health से यह कुछ time तक sea water में तैरता है और उसके बाद कुछ time बाद यह अपने आपको पानी के बाद यह अपनी next stage में जाता है जहां पे कि यह planula larva अपनी cilia को यह lose कर लेता है यानि कि cilia इसमें से हड जाती है और पानी के अंदर ही जो इसका blastopore वाला जो reason है वो फिर जब आगी इसमें development होता है तो यह बंद हो जाता है cilia इसमें गायब हो जाएंगी saati blastopore इसमें बंद हो जाएगा और यह अपने आपको एक किसी particular substratum में जाकर कि अपने aboral end से अपने आपको पानी में fix कर लेता है और इसकी further development उसके बाद sea water में होती है यहां पर आपको planula larva दिखाए गया है और इसमें तो उस female mediusi के group से अलग कर लेता है जहां से कि इसमें cilia develop हो जाती है क्योंकि cilia की help से अब यह पानी में move कर सकता है और further development इसका फिर sea water में जहां पर कि अपने आपको fix कर लेता है किसी substratum से तो वहां पर इसका further metamorphosis होती है so friends जब planula larva अपने आपको किसी substratum से fix कर लेता तो उसके बाद यह metamorphosis वाले stasis होती है और उस दोरान यह सबसे पहले polyp या फिर hydra tuba में यह convert करता अपने आपको और इस दोरान जो इसकी different organs है वह बनते हैं जैसे सबसे पहले इसमें oral manubrium बनता है उसके बाद इसके mouth बनता है और उसके बाद इसके जो four hollow buds हैं वह इसमें निकलती हैं जिनसे की इसमें tentacles बनते हैं और इसके बाद इसमें gastric raises या mesentries इसमें बनती हैं और साथ ही interradial raises या canals इसमें बनती हैं और साथ ही septal funnel और infantibula ये भी बनता है और ये अपने आपको planula अपने आपको finally hydra tuba में convert कर लेता है तो जैसा कि आपनों को यहां पे polyp form में हपे या hydra tuba form इसमें दिखाए गया है और इसका second वाला stage में आप देखेंगे young strawbilla तो इसको हम आगी समझेंगे तो इस तरह से planula larva में further development sea water में होता है जब ये अपने आपको किसी sub stage से attach कर लेता है और अपनी hydra tuba या फिर polypolli stage में जाता है चलिए देखें कि कैसे hydra tuba में stolen formation होता है और ये अपनी next stage sky face stoma या stromula वाली stage में जाता है और साथ ही उससे किस तरह से fiery या viral larva बनते हैं इसकी जो ये story है इसके development की बहुत जादा interesting है तो जैसे hydra tuba वाली stage में अपनी पहुंचता है तो इसके root की side वाला reason है या base वाला reason है वहां से root like structure इसमें निकलाता है इस stage में हम इसे इस stage में hydra tuba जिसमें root like structure निकलाया है उसकी health से feeding करता है और साथ ही उसमें budding भी होनी शुरू हो जाती है और ये पूरी process आने की feeding plus उसमें budding की process जो है पूरी घर्मियों भर चलती है और जैसे ही घर्मियां खतम होती है तो वैसे ही इसमें budding बंद हो जाएगी अब ये food को store करना शुरू कर देता है ठीक है और ये पूरा ये winter भर ये इसका चलता है और जैसे ये stolen वाली stage जब इसमें आती है तो यानि कि पहले साल में पहले winter तक तो इसमें क्या रहेगा food को store करना शुरू करेगा ठीक है और transverse friction यानि कि जो इसके ऊपर वाला base से ऊपर वाला जो इसका reason है उसमें ये गोलाई में ये कटना एक तरह से शुरू हो जाता है जिसे हम कहरें transverse friction और इस stage में हम इसे कहेंगे strobilation वाली stage कहेंगे इसकी ठीक है और इस stage में जहां कि ये जो hydra tube है अपने आपको divide कर रहा है इस stage को ही हम कहते हैं scyphistoma और strobilis stage और जो इसकी जो हर एक जो transverse disc है या हर एक जो इसमें जो annuli जो बन चुके हैं ring like structure जो इसमें बन चुके होते हैं segment बन चुके होते हैं उस segment में यानि कि हर एक segment से एक इफाइरा लारवा बन सकता है ठीक है तो इसलिए हम इस stage को कह रहे हैं scyphistoma और strobilis stage और जब ये अपने आपको इस strobilis से हर एक segment जब अपने आपको अलग करता है तो वो एक individual इफाइरा लारवा में convert हो सकता है so friend जब ये अपने आपको scyphistoma से जब जो इसकी segments है वो अपने आपको अलग करते हैं तो सबसे पहले उपर top most वाला जो इफाइरा है वो release होगा तो क्योंकि वो release हो रहा है तो उस time पे उसमें solar tentacles उसमें रहते हैं और ये tentacles जो हैं ये एक तरह से गायब हो जाते हैं जब ये फाइरा release होने वाले होते हैं और इसमें 8 lobe इसमें बन चुके होते हैं साथी उसमें tentaclosest भी हर एक lobe में बन जाता है और इस तरह से जब ये फाइरा larva जब उपर से जब ये release होते हैं तो उनमें किसी भी तरह के tentacles नहीं होते हैं तो इस बात को और उसमें फिर segmentation होगा, उनमें tentacles निकलेंगे और साथ ही जो ये process है, ये दोबारा से होनी शुरू होती है, ठीक है, और इस तरह से जो इस टॉबिला जो है, ये औरेलिया का, ये कई सालों तक इस तरह से जिंदा रह सकता है, इस तरह से feeding करता है, और budding के माध्यम से, वो समर में अपना budding की process करेगा, और उसके बाद फिर अपनी वो स्काइफेस्टोमा वाली stage में जाएगा, जहां पर कि इसमें segments बनते हैं, और हर एक segment से इसमें फायरा लार्वा विंटर्स में release होते है, ठीक है, तो ये इसकी बड़ी interesting process है, तो आप सो सकते हैं कि एक स्ट्रॉबिल स्काइफेस्टोमा आपको दिखाए गया है, तो आप देख सकते हैं कि जो ये स्काइफेस्टोमा है, इसमें कई सारे segments आपको दिखाई दे रहे हैं, transverse, disk दिखाई दे रहे हैं, और उसमें लिखा हुआ है, फ्यूचर इफायरी, ठीक है, और नीचे से horizontal इसमें फिशन यान होने वाला होगा, इस तरह से हर एक segment से एक इफायरा लारवा बन सकता है, और ये finally फिर एक adult और इलिया में ये अपने आपको convert कर सकता है, तो यहां पर ध्यान देनी वाली बात ये है, कि इसमें जो reproduction हो रहा है, एक तो इसमें budding के थू हो रहा है, यानि कि strawbulation के थू हो रहा ठीक है, तो दो तरह से, एक तो इफायरा के जरिये, जब ये finally अपने आपको adult और इलिया में जब ये अपने आपको convert करेगा, तो उस माधियम से ये sexual reproduction की process को show कर रहा है, और दूसरी तरफ जो इसका, जो ये budding वाला process है, ये asexual medium के थू रहा है, ठीक है, तो इस तरह से कई ब्रांचेस में ऐसी बनती रहेंगी, बट्स निकलते रहते हैं, जो हाइडराट्यूबर वाली स्टेज से, उस में फिर स्टोलन उस में फरमिशन होगा, देन उस में स्काइफिस्टोमा वाली स्टेज, उसके बाद ये फायरा में convert होगा, और अपने आपको इस तरह से, यहां तब पहुँचने के लिए यह अपना sexual reproduction वाली process के थूँ पहुच रहा है, ठीक है, लेकिन यहां से जब इसमें reproduction हो रहा है, तो एक तरह से asexual हो रहा है, साथ ही यह जो sexual reproduction वाली जो पार्ट्स हैं, या उस तरह की जो individual है, वह भी यहां से बना रहा है, ठीक है, तो इस यांग, मेडिवसोईट, और इलिया बन सकता है और इस स्टेज में इसमें आठ नोस्ट लोब से हैं यानि कि बीच में से देखो अंदर की और को ब्रेवे और आठ हैं यह आप काउंट करेंगे जो इसकी ब्रांचे से निकली हुई है और साथ ही इसमें अलग-अलग इसके बदेखे सकते हैं कि हर एक भी सेग्मेंट से यह मैं सेग्मेंट से में पाइक अरे हारा-वा सिलि अधर में सेक्शाल सेक्शाल रिप्रोडक्षण हो रहा है लि worries कि इसको चैस थाय यह वाली स्कैस्चाइस इन वाली इस्टेजा सेजा और देखें गेज जो सेक्शाल रफ्रोडच्चेन हो रहा है यह सेक्शाल साथ ही टेंटिकल्स, गैस्ट्रिक रिजिस्स यह आपको दिखाई दे रहे हैं और इसके बेस पर आप देखेंगे इस्टोलन जो कि एक रूट लाइक स्ट्रक्चर है जिसकी हल्प से फीड करता है ठीक है और साथ ही इसमें बर्ड भी दिखाई दे रही है तो इस तरह से जो इसके मेडिसोइड फॉर्म में उनको जन्म देता है तो यह मेडिसोइड फॉर्म आगे जाके सेक्शुली रिप्रोडूस करते हैं तो इस तरह से दो तरह से रिप्रोडूक्शन हो रहा है इसमें आप देख रहे हैं कि सेक्शुल रिप्रोडूक्शन और दूसरा इसमें से जैसे ही फायरा लार्वा अपने आपको स्ट्रॉबिला से अलग करता है तो उसके बाद ये पानी में तैरना शुरू करता है और उस दौरान ये जो छोटी-छोटी से जो उसमें प्रोटोजोंस होते हैं पानी में उनको अपनी लेपेट्स की हल्फ से उनमें फीट करना शुर मेजोग्लिया वाला जो जो रीजन है वह उसका साइस बढ़ता जाता है इसके साइस कि बढ़ने के वज़े से इसमें इंडोडर्म की जो लेयर है वह उसमें भी कुछन आते हैं साथ ही इसमें चार ऑडल आमस निगल आते हैं टेंटिकल्स इन में दिखाई देने शुरू होते हैं और एक adult medusa में जितने भी उसके body structures हैं वो अब इसमें जब तक पूरा adult बनता है तो वो सारे ही उसमें develop हो चुके होते हैं और ये पूरी process होने तक इसमें लगभग एक summer का इसमें एक गर्मी भर का वक्त इसमें लग जाता है तो इस तरह से जो metamorphosis है उसकी process के बाद finally जो इफायरा है अपने आपको एक adult medusa में convert कर लेता है यहाँ पर आपको flow chart के माधियम से Aurelia का life cycle दिखाए गया है तो यह इसकी जो life cycle है यहाँ पर हमने starting में देखा कि वो sexual reproduction की ज़री है इसमें gamets इसमें बनेंगे gamets के थुरू फिर zygote तो आपने देखा कि जो male and female medusa है उन से इसके gamets male and female gamets इसमें मिलके आगे जाके zygote बनाएंगे ठीक है zygote से फिर zygote अपना next stage planula larva वाले stage में पहुंचता है और planula larva वाले stage के बाद ये next पहुंचेगा अपनी hydra tuba stage में जहां से कि ये scyphistoma या strobula वाले stage में पहुंचता है और फिर scyphistoma से इसमें firey बनते हैं fire larva और ये fire larva finally अपने आपको adult medusa में convert करते हैं तो ये medusa या तो male हो सकते हैं या फिर female हो सकते हैं तो ये बहुत ही in short आपको इसकी life cycle या पर दिखाई गई है यहां पर figure के माधियम से आपको जो aurelia है उसकी life cycle दिखाई गई है तो यहां आप figure के माधियम से भी इसको अच्छे से समझ सकते हैं तो जैसा कि मैंने बताया कि जो medusa होगा aurelia का या तो male होगा या फिर female होगा और उसमें gonads की संख्या चार होगी तो जो male medusa है उसमें sporm बनेंगे और female में ओवा बनेंगे तो male medusa जिसमें की sporm बने हैं वो sporms mature sporms sea water में इसके release कर दे जाएंगे इसके mouth के जर्ये और उसके बाद फिर ये तरते हुए female medusa में उसके mouth के जर्ये ये उसके gastric pouch में पहुंचते हैं जहां पे की mature over रहते हैं और वहीं पे इसमें internal fertilization होगा और fertilization के बाद जब इसमें zygote बन जाता है तो जो zygote है वो इसके mouth के माधियम से फिर इसके जो oral groove है वहाँ पे ये पहुंचेंगे और oral groove में ये उसके groove में ही जाके सबसे पहले अपने लिए एक pouch create करते हैं और उसमें ये settle हो जाते हैं और वहाँ पे settle होने के बाद इनमें further जो development है वो वहीं पे होगी इसके groove में और वहाँ पे फिर इसमें cleavage होगा cleavage holoblastic रहेगा और holoblastic cleavage के बाद इसमें two cell four cell stage और इस तरह से फिर ये अपनी morula की stage में जाता है then blastula की stage में फिर आप देख रहे हैं कि ये gastrula की stage में इसमें invagination आपको दिखाया गया है यानि कि एक घुमाओ और इस दोरान इसमें endoderm, actoderm, sealantron और एक blastoporis में बन जाता है और उसके बाद फिर इसकी जो actoderm वाली layer है हमने देखा था है कि उसमें बहुत सारी cilia निकलाती है और जैसे इसमें cilia निकलेंगे उस stage को कहेंगे planula larva stage आप ये planula larva जो कि third में लिखा हुआ है या पर third में दिखा गया है इस stage के बाद ये उस female के oral arm के groove से निकलाता है और इन cilia की health से ये पानी में तेरना चुरू करता है और कुछ time तेरने के बाद ये फिर पानी में sink कर जाता है पानी में नीचे बैठ जाता है और किसी substratum से अपने जो इसका aboral end है उसके side से ये उसमें चिपक जाता है और फिर इसमें further development होता है और further development के दोरान इसमें elongation होगा पहले और उसके साथ ही साथ फिर ये अपना polyp form में अपने आपको convert करता है और फिर हमने देखा ये अपनी hydra tuba वाली stage में जाएगा hydra tuba की stage में फिर इस हमने देखा कि इसमें नीचे से इसमें stolen बन जाता है ठीक है stolen हम उसे कह रहे है जहाँ पे कि इसमें एक root like structure बन जाता है और फिर साथ ही feeding करना शुरू करता है और उस stolen में फिर budding होती है और फिर धीरे धीरे ये strobula वाली stage में पहुंसता है जहाँ पे कि अब हम इसे कहेंगे skyfistoma यानि कि इसमें segmentation start होता है और इसका segmentation जो winter से यानि कि दूसरा जो winter होगा इसकी life में उसमें इसमें transverse vision होने शुरू होते हैं और हर एक segment से एक इफाइरा बनना शुरू होता है हर एक segment से एक इफाइरा बन सकता है तो कई सारे इसमें segment से होते हैं तो उतने इसमें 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 इफाइरी बनते हैं और इह इफाइरी फिर इसकी body से यानि कि strobula से अलग हो करके आपने आपको finally medusoid form में इया अपने आपको convert कर लेते जहां से कि फिर से इसमें सेक्शुल रिप्रोड़क्शन की प्रोसेस शुरू होती है तो इस तरह से हमने देखा कि जो इसकी सेक्शुल रिप्रोड़क्शन की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हुई दो अलग-अलग मेड्यूसी से जिन में polyp बने और उससे वहाँ जहां से इसमें polyp बनने शुरू है तो उसके बाद हमने देखा इसमें budding स्टार्ट हुई जो कि इसका asexual form of reproduction को show करता है और जो asexual form of reproduction है उसी से इसके जो medisoid form है यानि के sexual इसका जो part है या sexually reproducing जो aurelia है वो इस से प्रड्यूस हो रहे हैं तो यह इसकी life cycle में बहुत ज्यादा interesting बात है अब इसमें वार बार आप लोगों को एक चीज्स आप लोगों को याद दिलाना चाहरे हूं या आप लोगों को इसके बारे में आप लोगों को मैं बार बार बता रही थी कि कहां से इसकी life cycle start हुई यानि कि जो और इलिया है इसकी जो life cycle है या life history sexual medusoid form से शुरू होती है ठीक है और ये sexual medusoid form आगे इसमें changes आने के बाद ये asexual polypoid form यानि कि scyphistoma वाली form में ये convert होता है ठीक है तो इस तरह से जो इसकी life cycle चली उससे हम कहेंगे वो या वो show करती है क्योंकि जो इसका free swimming जो इसका और इलिया वाला form है वो इसके medusoid form या फिर इसके sexual generation को रिप्रेजन करता है और जहां पे किसमें gametes बनते हैं और इन gametes से फिर आगे ये fertilization के बाद जाइगोट में होंगे और ये जाइगोट डैवलप होने के बाद अपने पॉलिपॉट फॉर्म यानिकी स्काइफिस्टोमा वाली स्टेज में ये जाता है और इस स्टेज में जाने के पहले ये प्लैनूला लार्वा यानिकी जो इसकी फ्री स्टेज है उससे ये अपने पॉलिपॉट फॉर्म यानिकी स्काइफिस्टोमा वाली स्टेज में ये अपने आपको कनवर्ट करता है तो इस तरह से जो इसका पॉलिपॉट फॉर्म है स्काइफिस्टोमा का वह रिप्रेजेंट करेगा सेक्शुल जैरेशन को जबकि जो स्काइफस्टोमा है वो बाद में आगे जाके फिर वो एसेक्शुली यानि कि बडिंग के थूरू या फिशन के थूरू रिप्रोड्यूस करता है तो इस वज़े से इसकी जो जैनरेशन या जो इसकी लाइफ हिस्ट्री है उसे हम कह रहे हैं कि यह शो कर रहा है आल्टरन जिसे हम कह रहे हैं वो साइंटिस्ट के अपारब्ग्वलटर नीशन ऊफ जैनरेशन नहीं है उसे उन्हाने बोला प्रोवूंड मेटमर्फोस ठीक है तो उनका कहिना है कि जो ओरेलया है वल्टरनीशन और oportun all generation शो नहीं करता है हो शो करता है प्रोलॉंड एक सट्र 방1,落ब技 में metamorphosis की वज़े से वो stage आ रही है ठीक है ना कि जो इसका polypoid stage यानि कि जो skyphistoma वाला form है उसमें metamorphosis की वज़े से नहीं आई है वो stage वो stage जब उससे इफायरा बाहर release हो गए है तो इफायरा में metamorphosis होने की वज़े से medusoid form बने है उनका एक ये reason है दूसरा उन्हाने बोला कि जो इसका polypoid phase है काइफिस्टोमा का उसका size बहुत ही ज़्यादा वो reduce कर जाता है क्योंकि जो इसमें budding होती है और साहती जो इसमें कई बार उसमें जो fission होते हैं यानि कि जो इसमें division हो रहे हैं transverse division तो इस वज़े से जो इसका size reduce हो जा रहा है तो इस stage को better है कि हम इसे एक alternation of generation की process कहें उससे better रहेगा कि इसको prolonged metamorphosis की stage कहें तो वो ज़्यादा best रहेगा और एलिया के लिए आज के lecture में इतना ही मैं आशा करती हूँ कि आपको ये lecture अच्छे से clear हो गई है तो और एलिया को समझने में आपको बिल्कुल भी परिशानी नहीं होगी और अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आती तो आप कई बार इसको सुन सकते हैं कई बार इसको पढ़ सकते हैं तो इसी आशा के साथ कि आप लोग अपनी स्टडीज में बहुत बेस्ट करेंगे और मुझे लिख के जरूर बताएंगे थैंक यू